जय माता दी दोस्तों, World Best Magic में आपका हार्दिक स्वागत है। कैसे हैं आप सब, ये बताने के लिए कमेंट बॉक्स में जय माता दी जरूर लिखें। दोस्तों, कार्तिक मास की अमावस्या के दिन दिवाली का त्यौहार मनाया जाता है। पूरे देश में दिवाली का त्यौहार बड़ी ही धूमधाम के साथ मनाया जाता है। कई दिन पहले से ही लोग दिवाली की तैयारियों में जुट जाते हैं और घरों में साफ सफाई भी की जाती है और इस दिन माँ लक्ष्मी की पूरे विधि विधान के साथ पूजा की जाती है। माँ लक्ष्मी का आशीर्वाद और कृपा पाने के लिए लोग इस दिन कई उपाय भी करते हैं ताकि साल भर माँ की कृपा भक्तों पर बनी रहे और घर में सुख समृद्धि बनी रहे। ऐसा माना जाता है कि माँ लक्ष्मी दिवाली के दिन घर में प्रवेश करती हैं और साल भर घर में खुशियाँ बरसाती हैं। दोस्तों, शकुन शास्त्र के अनुसार दिवाली की रात अगर कुछ संकेत दिख जाएं तो इससे माता लक्ष्मी के आगमन का सूचक माना जाता है। ये संकेत जिसको मिलते हैं उस पर माँ लक्ष्मी की विशेष कृपा अवश्य होती है। ये संकेत माँ लक्ष्मी की कृपा से ही मिलते हैं, उनकी कृपा के बिना ये संकेत नहीं मिलते। तो आइए जानते हैं कि ऐसे कौन से वे संकेत हैं जो आपको यदि दिवाली की रात दिख जाएं तो उन्हें शुभ माना जाता है। ऐसा माना जाता है कि आपके ऊपर माँ लक्ष्मी की कृपा जल्द ही होने वाली है। दोस्तों, यदि आप दिवाली की रात को उल्लू देखते हैं तो समझ लीजिए कि माँ लक्ष्मी स्वयं आप पर प्रसन्न हैं। उल्लू माँ लक्ष्मी का वाहन होता है और दिवाली की रात में उल्लू का दिखना बहुत ही शुभ माना जाता है। इसके अलावा किन्नरों का दिखना भी काफ़ी शुभ माना जाता है। ऐसा कहा जाता है कि अगर दिवाली के दिन कोई किन्नर अपनी स्वेच्छा से आपको एक सिक्का चूम कर आपकी हथेली में रख दे तो कभी भी आपको पैसों की किल्लत नहीं रहती है। इसके अलावा दिवाली के दिन यदि आपको बिल्ली नजर आ जाए, खासकर सफ़ेद बिल्ली, तो ये बेहद ही शुभ माना जाता है। सामान्यतः बिल्ली हर घर में घुस जाती है और हम उसे भगा देते हैं, लेकिन दिवाली की रात आपको बिल्ली नजर आ जाए तो समझ लीजिए कि माँ लक्ष्मी की कृपा आप पर होने वाली है और आपके रुके और बिगड़े काम पूरे होने वाले हैं। इसके अलावा दिवाली के दिन सड़क पर सिक्का या पैसों का पाना भी बेहद शुभ संकेत होता है। अगर आपको ऐसी कोई भी चीज़ मिले तो उसे हमेशा अपने पर्स या घर की तिजोरी में संभाल कर रख दें। ऐसा करने से आपको कभी भी पैसों की किल्लत नहीं रहेगी।
दोस्तों, दिवाली की रात को छछूंदर का दिखना भी बहुत ही शुभ माना जाता है। छछूंदर घरों में बिल बनाकर रहता है और घरों में खाने पीने की चीज़ों को खराब करता रहता है, लेकिन दिवाली की रात को छछूंदर का दिखना बहुत ही दुर्लभ है। तो यदि आपको दिवाली की रात छछूंदर दिख जाए तो समझ लीजिए आप मालामाल होने वाले हैं। लक्ष्मी जी की कृपा आप पर बरसने वाली है। इसके अलावा यदि दिवाली के दिन आपको कोई कन्या उपहार या किसी शुद्ध धातु का सिक्का दे तो समझ लीजिए आपका अच्छा समय शुरू होने वाला है और आप उस चीज़ को अपने घर में बहुत ही संभाल कर रख लीजिए। दोस्तों, यूं तो सर्दी के मौसम में छिपकली का दिखना मुश्किल होता है, लेकिन यदि दिवाली के दिन आपको छिपकली दिख जाए तो समझ लीजिए कि आपका भाग्य चमकने वाला है। ये बहुत ही शुभ संकेत होता है। दोस्तों, दिवाली की रात यदि आपको केसरिया रंग की गाय नजर आए तो ये बहुत ही शुभ माना जाता है। ऐसे तो सामान्यतः गाय घरों के आसपास घूमते दिखाई देती है, मगर दिवाली की रात यदि केसरिया रंग की गाय नजर आए तो समझ लीजिए कि माँ लक्ष्मी स्वयं संकेत दे रही हैं और स्थायी रूप से उनकी कृपा आप पर होने वाली है। तो दोस्तों, दिवाली की रात कुछ ऐसे संकेत हैं जिनसे आप जान सकते हैं कि माँ लक्ष्मी की कृपा आप पर होने वाली है या फिर हो चुकी है। तो दोस्तों, ये जानकारी आपको अच्छी लगी तो कमेंट में जय माता दी जरूर लिखें और अगर आपका कोई सवाल हो तो उसे कमेंट बॉक्स में अवश्य पूछ लें और इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।